तो ये देखिए हमारी बेसन वाली कुरकुरी हरी मिर्च बन करके तैयार है और खाने में एकदम बढ़िया लगती है और बन भी बहुत जल्दी जाती है। कोई अचार नहीं है या सब्जी नहीं है तो आप इसको बना के अचार और सब्जी की जगह इससे रोटी खा सकते हैं। ये इतनी टेस्टी बनती है और लाजवाब बनती है। तो आज हम बना रहे हैं बेसन वाली हरी मिर्च।
Hello friends, welcome to my channel kitchen cooking and smart tips.
तो इसके लिए मैं ले रही हूँ यहाँ मोटी वाली हरी मिर्च और इनको मैं इस तरीके से कट कर लूँगी और एक एक इंच के गैप पे मैं थोड़ा इनको मोटा मोटा इस तरीके से कट कर रही हूँ। हरी मिर्च काटते टाइम अगर आपके हाथों में जलन होती है तो आप इसको कैंची से काट सकते हैं इस तरीके से, नहीं तो आप इसको चाकू से काट सकते हैं। अगर आपको कम तीखा खाना है तो आप इसके बीज रिमूव कर सकते हैं। रिमूव करने का बहुत अच्छा तरीका है कि इस तरीके से हम स्ट्रेनर में जो ये कटी हुई हरी मिर्च इनको डालेंगे और इस तरीके से थोड़ा सा इसको इस तरीके से टॉस करेंगे तो ये जो बीज हैं काफ़ी निकल जाएंगे और हरी मिर्चों का तीखापन जो है कम हो जाएगा। वैसे तो ये मोटी हरी मिर्च जो होती हैं ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है, इनमें तीखापन कम होता है। अब एक कढ़ाई में डालेंगे 2 टेबलस्पून ऑयल, साथ में डाल रहे हैं 1 टीस्पून राई, इसको तड़का लेंगे। 1 टीस्पून जीरा डालेंगे, दोनों को तड़का लिया। अब डाल रहे हैं आधा टीस्पून कलौंजी, इसको भी हम पका लेंगे। साथ में डाल रहे हैं 1 टीस्पून सौंफ, ये मोटी वाली सौंफ है जो अचार में डाली जाती है, इसको भी हमने पका लिया है। ये देखिए 1/4 टीस्पून डालेंगे हल्दी। तो देखिए कुछ सेकंड्स पकाने के बाद हमने यहाँ पे डाल दी है हमारी कटी हुई हरी मिर्च और इनको भी हम पका लेंगे लो मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए धीरे धीरे हरी मिर्च जो है पकने लगेगी और इसके ऊपर जो है मार्क्स आने लगेंगे पकने के हरी मिर्च के। तो इसका मतलब हरी मिर्च हमारी पक गई है। बहुत ज़्यादा हमें सॉफ्ट नहीं करनी है, थोड़ी सी क्रंचीनेस इसमें रहनी चाहिए, इतनी हमें पकानी है। तो लगभग आधा मिनट हमने हाई फ्लेम पे इसको पका लिया है, यानी मीडियम टू हाई फ्लेम ही रखा है हमने गैस को, जिसे पक भी जाए, क्रंचीनेस भी रहे और ज़्यादा सॉफ्ट ना हो। इतना हमने पका लिया है और इतना ही हमें इसको पकाना है। अब यहाँ हम डालेंगे 2 टेबलस्पून बेसन। तो बेसन हम यहाँ पे डाल के बेसन को रोस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा भून लेंगे ताकि बेसन का जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो देखिए यहाँ पे बेसन जो है ना इस हरी मिर्च को बहुत ज़्यादा क्रंचीनेस देता है और एकदम से बढ़िया क्रंची हो जाती है ये हरी मिर्च। जैसे हम कुरकुरी भिंडी बनाते हैं बेसन डाल के तो भिंडी भी कुरकुरी हो जाती है, ऐसी कुरकुरी हरी मिर्च बन जाती है ये। तो बेसन को हम इसको लो मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। तो 2 मिनट के करीब हम बेसन को पका लेंगे ताकि ये इसका जो है कच्चापन निकल जाए और एक खुशबू सी आने लगेगी बेसन की, पता लग जाता है कि बेसन जो है पकने लगा है। इसका मतलब जो है हमारा बेसन जो है अच्छे से पक चुका है। अब यहाँ डालेंगे हम कुछ मसाले, 1 टीस्पून नमक, मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। 1 टीस्पून अमचूर पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1/4 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए डाल रहे हैं। सारी चीज़ें डाल करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको हम लो मीडियम फ्लेम पे आधा मिनट के करीब पका लेंगे ताकि मसाले भी अच्छे से पक जाएं और 1 टेबलस्पून पानी का हम छींटा लगाएंगे। तो देखिए एकदम से जो हमारी ये बेसन है इकट्ठा हो जाएगा और एकदम से कुरकुरी हमारी हरी मिर्च बन करके तैयार हो जाएगी।
ये देखिए सारे मसाले इकट्ठे हो गए और बेसन भी एकदम से इकट्ठा हो गया है। आधा से 1 मिनट हम इसको हाई फ्लेम पे बेसन को कुरकुरा कर लेंगे अच्छे से, हरी मिर्च को भी कुरकुरा कर लेंगे। कुरकुरी हरी मिर्च बेसन वाली बन करके एकदम तैयार है और इसे आप बिल्कुल नमकीन की तरह हम इसे दाल के साथ खा सकते हैं, पराठों पे रख के खा सकते हैं और अचार की तरह हम इसे खा सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगती है और सफ़र में ले जा सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और कौन सा अचार आपका सबसे ज़्यादा फेवरेट है, ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुँचे।